Love Infinite में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए देखते हैं Daily Dose of Tarot में क्या है आज आपके लिए। ओ, the Wheel of Fortune, wow, beautiful card. Wheel of Fortune आपकी लाइफ में अभी आप जो इस टाइम अभी जो भी क्वेश्चन पूछ रहे हैं, अपने मन में जो चीज़ सोच रहे थे, इट मीन्स वो उसके लिए यूनिवर्स बिग यस कहते हैं, यानी कि ये काम होके ही रहेगा। Number ten means new beginning, new beginning and something जो भी कुछ आपका पुराना रहता है, नेगेटिव है, वो सब बाहर निकलने वाला है, छूटने वाला है आपसे। द नेक्स्ट कार्ड इज, हाँ, क्योंकि this is also number ten. अब तक आप जितने भी लाइफ में बर्डन सहा आपने, लोगों के ताने सुने, बहुत सारा ब्लेम सुना, जिसकी वजह से आप बहुत तंग रहते थे, दिन रात परेशान रहते थे, लेकिन अब आपके लिए न्यू बिगनिंग का टाइम है। अब आप इस चीज़ से उठ ही जाएंगे, उबर जाएंगे। मतलब ऐसा नहीं होगा कि इसी में दबे रहे। जब एक्सट्रीम झेल लेते हैं ना दुख, तो उसके बाद आप कुछ नया ही करते हैं। तो Daily Dose of Tarot में आज के लिए वाह ये निकल कर आ रहा है। तो ten of pentacles, again ten, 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 again ten. It's a new beginning, it's a great sign for you. आज अभी आप जो करियर के लिए, लव साइड के लिए, अपनी हेल्थ के लिए, अपनी स्पिरिचुअलिटी के लिए देख रहे हैं, इट मीन्स एंजल्स आपको ये साइन दे रहे हैं कि आपको आपका आपके पास सब कुछ होगा। मान लीजिए जिसके लिए आप सालों से वेट कर रहे हैं, सालों से, मेरे ख्याल से दस पंद्रह साल, पंद्रह साल से, बीस साल से ऊपर, तो उसके लिए ब्लेसिंग्स है। पेज ऑफ स्वॉर्ड्स, देखिए अगेन स्वॉर्ड्स। यहाँ पर फिर से एंजल्स आपको यही कह रहे हैं कि बस आपको एक्शन लेने की देर है, आपको थोड़ा सा कम्युनिकेट करना होगा। किससे? अब आप कहेंगे कितने सालों से तो सारे रिश्ते ही ख़त्म हो गए, सब कुछ हो गया, तो वन मोर कार्ड, हाँ, तो, तो आपको ईश्वर से, एंजल से सलाह लेनी होगी, बात करनी होगी। सूरज, चांद, सितारे, बादल, इन सब से आपको थैंकफुल रहना होगा, ग्रेटिट्यूड में रहना होगा, ठीक है। और नेक्स्ट कार्ड है ये आपका नंबर सिक्स। नंबर सिक्स यानी कि जो भी आपका, मान लीजिए अब तक ठीक है, अब आप स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ गए हैं, अब तक आपको शादी, मैरिज, इन सब की चीज़ थी, दरकार थी, सेक्सुअल या फिजिकल रिलेशनशिप की दरकार थी, इच्छा हो रही थी मतलब, तो वो सब भी अब ख़त्म होने वाली है ऐसा लग रहा है। और उसके बाद आप स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ रहे हैं, क्योंकि बहुत साल हो गए हैं जिस चीज़ का वेट करते करते वो नेगेटिविटी आपको छोड़ के जा चुकी है। कुछ ऐसे सिक्स पर्सन ऐसे हैं जो आपकी लाइफ में थे, Karmic या नार्सिसिस्ट, बहुत ही ज़बरदस्त कि आपका मतलब मेंटल हेल्थ और फिजिकल हेल्थ सब पे इतना इफ़ेक्ट डाला इन्होंने, तो ये सब ख़त्म होने वाला है, ठीक है। तो आपको करना क्या होगा, आपके लिए गाइडेंस कार्ड एक निकल कर आ जाए।
आपको एक्शन लेना होगा। अगेन सेवन ऑफ वांड्स, कोई पाँच छः परसेंट आपकी लाइफ में ऐसे थे जो आपको लगातार कुछ ना कुछ दिक-, दिक्कत करते रहते थे, परेशानी करते रहते थे आपके हर काम में, करियर में, लव साइड में, आ, बहुत बहुत ज़्यादा दुख देते थे, मेंटल, फिजिकल, कुछ ब्लैक मैजिक भी समझ में आता है, कुछ इस तरह का। तो एंजल्स आपको क्या गाइडेंस देते हैं आज के दिन? Approaching Guru, this is approaching Guru. Just learn the truth, approach a guru with humility, inquire from the submissively and render service. The self-realized can impart transcendental knowledge for they have seen reality. यहाँ पर आपको ये गाइडेंस दी जा रही है कि आपको एंजल से या गुरु से एडवाइस लेनी चाहिए, ठीक है। यानी कि आप ईश्वर बनाए रखें, क्योंकि एग्जैक्टली क्या है, ईश्वर पे ध्यान बनाए रखें, क्योंकि जो है वो सुप्रीम पावर है। जो कुछ अगर आप नेगेटिविटी छोड़ने वाले हैं तो आपको ये समझ में आ रहा होगा कि जो भी कुछ है वो सब कुछ सुप्रीम पावर है। आप लव साइड में, करियर साइड में, किसी में भी जाएं, वो ईश्वर है आपको संभालने वाला। तो बस आप ईश्वर की तरफ हाथ बढ़ाएं, उनसे मांगें, ठीक है। आप बहुत टाइम से मांग रहे थे, लेकिन एक तहे दिल से थैंक्स गिविंग के साथ मांगे ना, तो अपने लव, करियर, इमोशंस, इन सब के लिए, mind, body, soul and emotions, इन सबको बैलेंस करने के लिए मांगे। तो ये था आपके लिए गाइडेंस आज के लिए। तो जो भी आप मांग रहे हैं वो सब सफल हो, मैं बस यही चाहती हूँ। Thank you so much for watching, have a nice day.